विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपनी एड़ी चोटी की जोर लगा रही हैं। अब ऐसे में कोई धर्म का सहारा लेकर लोगों का विश्वास जीतना चाह रहा है तो कोई अपने काम को याद दिलाकर जनता के दिलों पर राज करने की कोशिश कर रहा है। Madhya Pradesh में बदलते सियासी समीकरणों से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं सबा शाहिद शेख एक बार फिर से आप सभी का हमारे खास प्रोग्राम एमपी का रन में स्वागत करती हूँ। खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर। Madhya Pradesh में कांग्रेस ने जारी की पचासी उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट, शुरू हुई नेताओं की बगावत। कांग्रेस को फिर लगा झटका, Siddharth Tiwari भाजपा में शामिल, समर्थन में उतरे कांग्रेसी पार्षद। घमंडिया गठबंधन पर सीएम शिवराज का हमला, बताया इनका काम जनता को धोखा देना। कांग्रेस में बगावत तेज, नाराज कार्यकर्ताओं ने PCC के सामने Digvijay Singh का पुतला फूका। Samajwadi पार्टी और कांग्रेस में छिड़ी जंग, कमलनाथ के बयान पर अखिलेश का पलटवार। पहली खबर में बात करेंगे कांग्रेस की तरफ से जारी की गई दूसरी लिस्ट की। दरअसल Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने उम्मीदवारों की अपनी दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में अट्ठासी नाम हैं। इनमें पहले घोषित तीन उम्मीदवारों को बदला गया है। इसके साथ ही कांग्रेस ने Madhya Pradesh में दो सौ तीस सीटों में एक को छोड़कर सभी उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। राज्य में सत्रह नवंबर को मतदान होना है। आपको बता दें कि इससे पहले कांग्रेस ने एमपी में एक सौ चौवालीस उम्मीदवारों की अपनी पहली सूची जारी की थी। कांग्रेस ने दतिया विधानसभा क्षेत्र से अपना उम्मीदवार बदल दिया है। पहले वहां अवधेश नायक को टिकट दिया है, अब उनकी जगह राजेंद्र भारती को मैदान में उतारा है। वो बीजेपी प्रत्याशी और गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। पूर्व विधायक भारती एक बार नरोत्तम मिश्रा को चुनाव हरा चुके हैं, लेकिन पिछला चुनाव वो मामूली अंतर से हार गए थे। दतिया में नायक के टिकट का विरोध किया जा रहा था। वहां पार्टी कार्यकर्ताओं और नेताओं का एक गुट नाराज हो गया था, जिसके बाद पार्टी नेतृत्व को टिकट बदलना पड़ा। कांग्रेस ने दिमनी विधानसभा सीट से रविंदर सिंह तोमर को मैदान में उतारा है। वो केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का गढ़ मानी जाने वाली ग्वालियर विधानसभा सीट से कांग्रेस ने सुनील शर्मा को मैदान में उतारा है। उन्होंने मौजूदा विधायक और मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर के खिलाफ उपचुनाव लड़ा था। तोमर को सिंधिया का करीबी माना जाता है। साल दो हज़ार बीस में राजनीतिक उलटफेर के बाद प्रद्युमन सिंह तोमर कांग्रेस छोड़कर सिंधिया के साथ बीजेपी में चले गए थे।
कांग्रेस ने तीन सीटों पर उम्मीदवार बदले हैं। इनमें दतिया, गोटेगांव और पिछोर सीट शामिल है। पिछोर से शैलेंद्र सिंह का टिकट बदलकर अरविंद सिंह लोधी को दिया है। इसी तरह गोटेगांव से पूर्व विधानसभा अध्यक्ष नर्मदा प्रसाद प्रजापति का टिकट काटा गया था, अब उनको वापस टिकट दिया गया है। 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 114 सीटें जीती थी, जबकि बीजेपी को 109 सीटें मिली थी। हालांकि बाद में ज्योतिरादित्य सिंधिया के नेतृत्व में कई विधायकों के बीजेपी में शामिल होने के बाद कांग्रेस सरकार गिर गई थी। मार्च 2020 में बीजेपी फिर से सत्ता में लौट आई और शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बने। विधानसभा में बीजेपी की मौजूदा संख्या 127 है। दूसरी खबर में बात करेंगे कांग्रेस को लगे जोरदार झटके की। एक तरफ कांग्रेस पार्टी ने दूसरी लिस्ट जारी कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस को झटके पर झटके लग रहे हैं। दरअसल Madhya Pradesh में चुनावी सरगर्मियों के बीच नेताओं के दल बदलने का दौर शुरू है, जिसके चलते राजनीतिक उथल-पुथल मची हुई है। हाल ही में रीवा के कद्दावर नेता और सफेद शेर के नाम से मशहूर दो बार से Madhya Pradesh के विधानसभा अध्यक्ष रहे पंडित श्रीनिवास तिवारी के पोते और कांग्रेस के विधायक रहे स्वर्गीय सुंदरलाल तिवारी के बेटे सिद्धार्थ तिवारी हाल ही में कांग्रेस का हाथ छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए। सिद्धार्थ तिवारी के बीजेपी में शामिल होते ही रीवा की राजनीति में बड़ा सा भूचाल आ गया और कांग्रेस की मुश्किलें काफी बढ़ गई। श्रीनिवास तिवारी एक पक्के कांग्रेसी थे और प्रदेश में कांग्रेस की नींव मजबूत करने में तिवारी परिवार का अहम योगदान था। कांग्रेस नेता सिद्धार्थ तिवारी के बीजेपी में जाते ही कांग्रेस की मुश्किलें और भी बढ़ गई हैं। इसका सीधा फायदा बीजेपी को मिलता दिखाई दे रहा है। कांग्रेस की मुश्किलें अभी घटी नहीं हैं, वो इसलिए क्योंकि सिद्धार्थ तिवारी के बीजेपी में शामिल होने से ठीक पहले रीवा में कांग्रेस पार्टी के तिवारी परिवार से जुड़े सिद्धार्थ तिवारी के समर्थक वार्ड क्रमांक 26 के वर्तमान कांग्रेस पार्षद स्वतंत्र शर्मा ने सिद्धार्थ तिवारी के समर्थन में पार्टी को अपना त्याग पत्र सौंप दिया था, जिसके बाद एक कर कई कांग्रेसी नेताओं ने इस्तीफों की झड़ी लगा दी थी। बीते दिनों कांग्रेस नेता सिद्धार्थ तिवारी ने कांग्रेस का हाथ छोड़कर बीजेपी का दामन थामा था। ऐसे में उनके समर्थक स्वतंत्र शर्मा भी उनके समर्थन में अपने नेता के साथ बीजेपी में जाने की बात कह रहे हैं। अब इनके खेमे में सैकड़ों ऐसे कांग्रेस नेता और कार्यकर्ता हैं जो इनके साथ भाजपा का दामन थाम सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो कांग्रेस का हाल पहले से भी ज्यादा बेहाल होने वाला है और आगामी चुनाव में इसका अच्छा खासा खामियाजा भी कांग्रेस को भुगतना पड़ सकता है। आपको बता दें कि पंडित श्रीनिवास तिवारी की विंध्य ही नहीं प्रदेश सहित समूचे देश में अपनी अलग पहचान थी। वो सफेद शेर के नाम से मशहूर थे।
और पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी समेत पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी भी श्रीनिवास तिवारी की राजनीति से काफी प्रभावित थे। श्रीनिवास तिवारी को लोग सफेद शेर के नाम से भी जानते थे। ठीक इसी तरह श्रीनिवास तिवारी के बेटे स्वर्गीय सुंदरलाल तिवारी भी एक कट्टर कांग्रेसी नेता थे, लेकिन 2023 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के टिकट बंटवारे ने कांग्रेस का बना बनाया समीकरण बिगाड़ कर रख दिया। कांग्रेस के शीर्ष नेताओं के कहने पर Siddharth Tiwari ने रीवा जिले के त्योंथर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी कर रखी थी, लेकिन पार्टी वरिष्ठ नेताओं के रवैये से नाराज और टिकट न मिलने की भनक लगते Siddharth Tiwari ने कांग्रेस का हाथ छोड़ा और बीजेपी का दामन थाम लिया। Siddharth Tiwari ने बीते दिनों सीएम शिवराज के हाथों भाजपा की सदस्यता ले ली, जिसके बाद कांग्रेस को रीवा से बड़ा झटका लगा। Siddharth Tiwari के समर्थक सैकड़ों कांग्रेसी कार्यकर्ता के साथ जल्द ही बीजेपी के खेमे में जा सकते हैं। पंडित श्रीनिवास तिवारी और उनके बेटे सुंदरलाल तिवारी के स्वर्गवासी होने के बाद रीवा से कांग्रेस का अस्तित्व ही गर्त में चला गया था। पिता और दादा की विरासत को संभाल कर रखने वाले Siddharth Tiwari भी अब भाजपा के हो गए हैं। ऐसे में रीवा से कांग्रेस की स्थिति अब बद से बदतर होती दिखाई दे रही है। तीसरी खबर में बात करेंगे घमंडिया गठबंधन पर शिवराज सिंह चौहान के हमले की। दरअसल Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विपक्षी दलों के गठबंधन पर एक बार फिर निशाना साधा है। उन्होंने Madhya Pradesh में कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच चल रही ताजा रस्साकसी पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि जिस दिन ये गठबंधन बना उसी दिन हमने कह दिया कि ये बेमेल गठबंधन है, घमंडिया गठबंधन, इनमें ना लोगों के विचार एक है और ना ही दिल एक है। मुख्यमंत्री शिवराज ने कहा कि ये गठबंधन केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विरोध में बना है। उन्होंने कहा कि इस गठबंधन का दूसरा कोई और मकसद नहीं, ये बेमेल है जो कि चुनाव से पहले ही टूटने लगा है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि अखिलेश यादव ने कांग्रेस को लेकर जो कहा उससे सब साफ हो गया है। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव ने कांग्रेस पर एक साल तक धोखे में रखने का आरोप लगाया है। शिवराज सिंह ने अखिलेश यादव के शब्दों को दोहराया कि उनके कार्यकर्ता रात भर जागे, उन्हें बैठाया और फिर चिरकुट जैसे शब्दों का प्रयोग किया गया। शिवराज ने चुटकी ली कि इसी से समझा जा सकता है कि गठबंधन के बीच क्या चल रहा है। उन्होंने कहा कि इंडी गठबंधन ने Madhya Pradesh में रैली तय की थी, लेकिन कमलनाथ ने उसे कैंसिल करवा दिया। जिस दिन से ये गठबंधन बना है उसी दिन से दिख रहा है कि दिल्ली में दोस्ती और राज्यों में कुश्ती, ऐसा कहीं होता है क्या? ये तो 2034 के लिए बना है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि धोखा देना कांग्रेस का काम है, कांग्रेस आपस में ही धोखा देती है। Madhya Pradesh में ही देख लीजिए, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी आपस में लड़ रही है। उधर आम आदमी पार्टी भी बाहें चढ़ाकर सामने खड़ी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि जनता इस गठबंधन की सारी गतिविधियों को देख रही है।
आज जबकि विधानसभा चुनाव में ही लड़ रहे हैं तो कल लोकसभा चुनाव में क्या करेंगे? इनके हाथों में देश और प्रदेश का भविष्य कैसे होगा? चौथी खबर में बात करेंगे कांग्रेस में पड़ी फूट की, जिसकी वजह से अब नेता विरोध प्रदर्शन पर उतर आए हैं। दरअसल Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव 2023 के लिए कांग्रेस ने दो सौ उनतीस उम्मीदवारों का ऐलान हो चुका है। अभी पहली सूची के उम्मीदवारों का विरोध पूरी तरह से थमा ही नहीं था कि अब दूसरी सूची आने पर बगावत के सुर और तेज हो गए हैं। नाराज कार्यकर्ताओं का गुस्सा चरम पर है। प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के सामने ऐसे ही पार्टी वर्कर्स ने आज राज्यसभा सांसद और वरिष्ठ नेता Digvijay Singh का पुतला जला दिया। पवई और सेवड़ा विधानसभा सीट के सैकड़ों नाराज कार्यकर्ता प्रदेश कांग्रेस कार्यालय पहुंचे थे। यहां उन्होंने धरना प्रदर्शन और नारेबाजी कर अपना विरोध जताया। ये सभी पवई विधानसभा सीट से पूर्व मंत्री मुकेश नायक और सेवड़ा सीट से घनश्याम सिंह को टिकट दिए जाने का विरोध कर रहे थे। इनका कहना था कि अगर पार्टी ने इन दिनों सीटों पर प्रत्याशी नहीं बदले तो कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ेगा। साथ ही उन्होंने Digvijay Singh पर अपने नेता दामोदर को टिकट कटवाने का आरोप भी लगाया। इधर श्यामला हिल्स मौजूद कमलनाथ के बंगले पर नाराज कार्यकर्ताओं ने कपड़े फाड़ कर और मुंडन करवाकर अपना विरोध जताया। भोपाल की बेरसिया विधानसभा से टिकट की दावेदारी कर रहे राम भाई मेहर के समर्थक बड़ी संख्या में नाथ के बंगले पर पहुंचे। मेहर को टिकट न दिए जाने पर विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस ने इस सीट से जयश्री हरिकिरण को प्रत्याशी बनाया है। पांचवी और आखिरी खबर में बात करेंगे समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में छिड़ी जंग की। दरअसल Madhya Pradesh कांग्रेस के अध्यक्ष कमलनाथ के बयान को लेकर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव भड़क गए हैं। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि Madhya Pradesh में कांग्रेस के लोग बीजेपी से मिले हुए हैं। अगर पता होता कि कांग्रेस विधानसभा में गठबंधन नहीं करेगी तो हम कभी उनका फोन भी नहीं उठाते। दरअसल Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव के प्रचार को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री और एमपी PCC चीफ कमलनाथ अपने गृह क्षेत्र छिंदवाड़ा के दौरे पर थे। इस दौरान PCC चीफ ने मीडिया से कहा कि माहौल बहुत अच्छा है, टिकट घोषित होने के बाद फोन कॉल आ रहे हैं और लोग बता रहे हैं कि काफी उत्साह है, हम उम्मीद से भी बेहतर संख्या से जीतेंगे। इसी दौरान सपा प्रमुख अखिलेश यादव की तरफ से कांग्रेस पर लगाए गए विश्वासघात के आरोपों के बारे में मीडिया ने सवाल किया तो कमलनाथ छूटते ही बोले, अरे भाई छोड़ो अखिलेश वखिलेश। बस इसी बयान को लेकर सपा प्रमुख अखिलेश यादव अब कांग्रेस पर भड़क गए। सपा के मुखिया ने कहा कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार कांग्रेस को दूसरे दलों के साथ लेने में क्या परेशानी, किसी दल में ताकत या हैसियत है तो उसको साथ लेना चाहिए। मुझे वो दिन याद है जब कांग्रेस को अपनी सरकार बनानी थी तो एमपी में तो सुबह से लेकर शाम तक वो हमारे विधायक को ढूंढ रहे थे। अखिलेश ने आगे कहा, इंडिया के भरोसे में एमपी में अपने नेताओं को निराश नहीं कर सकता। सपा अब भाजपा को हराने के लिए तैयार है, फैसला कांग्रेस को लेना है। अगर हमें पता होता कि विधानसभा स्तर पर गठबंधन नहीं है तो ना हम मीटिंग में जाते और ना ही कांग्रेस नेताओं के फोन उठाते।
हमारे खास प्रोग्राम एमपी का रन में इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।